सुधार इस हद तक होना चाहिए कि आप जहां भी खड़े हों आप अलग दिखें अगर आप मर भी जाएं तो भी आप जीएं लेकिन जीवित होते हुए आपको मरा हुआ नहीं होना चाहिए इस तरह से बहुत सारे साधू संद जो इतनी तीवरिता से जीए कि हजारों साल बा अब कल ही कोई मुझे याद दिला रहा था मैंने भी इस पर ध्यान नहीं दिया US और UK में मेरी दिन चर्या बहुत व्यस्त थी, मैं यहां आया, सिर्फ एक दिन आश्रम में, फिर मैं आस्ट्रेलिया चला गया, बेहत व्यस्त दिन चर्या, एक दिन के लिए मैं किसी बेकार बुखार से बीमार हो गया, और फिर मैं यहां आया, सिर्फ एक दिन के लिए, फिर पर था, जहां मैं कावेरी कॉलिंग के लिए राजनीतिक साहता पानी की कोशिश कर रहा था, मैं वापस आया और उसे दिन मैंने कावेरी कॉलिंग शुरू कर दिया, और इसे खत्म करके बस मैं यहां आया ही था, एक दिन भी नहीं, 17 को हम आए, 18 को सुभा, 9 बजे मैं मीटिं के लिए बैंगलोड चला गया, और यह चलती ही रही, मैं कली लोटा हूँ, तो वो कह रहे थे, सद्गुरू आपने एक दिन कभी आराम नहीं किया, आज मेरे आराम का दिन है, आप तालियां क्यों बजा रहे हैं, सुभा से फाइलों का धेर लगा हुआ था, और यहां पर आप सभी हैं, और अब मीटिंग पर मीटिंग हैं, और आज रात ग्यारा बजे, काल भहरव कर्म हैं, आज रात महाला या मवस्या, यह आराम का दिन है, तो क्या शरीर कभी-कभी शिकायत करता है, बिलकुल यह करता है, अगर शरीर शिकायत नहीं कर रहा है, इसका मतलब आप इसे इस्तिमाल नहीं कर रहे हैं, इसे जरूर शिकायत करनी चाहिए, लेकिन आपको नहीं, आपको यही सीखना है, इसके लिए आप जो भी कर रहे हैं, उसके प्रती भक्ती की जरूरत है, अगर आप में भक्ती नहीं है, शरीर से पहले मन शिकायत करेगा, भावनाय श नहीं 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 पहले शरीर को शिकायत करनी चाहिए मतलब आप शारिरिक रूप से पूरा खीच गए है फिर मन समझदारी से मेरी तरह समझदारी से फैसला ले सकता है आप मेरी तरह आराम कर सकते हैं मतलब रात में सिर्फ बारा बजे तक आप काम करते हैं सिर्फ आधी राग तक, उसके बाद आप सोते हैं नहीं तो सुबह दो बज़े तक काम होता है आज आराम का दिन है अगर आपका शरीर ये महसूस नहीं कर रहा है कि जीवन कठिन है शरीर, मन नहीं इसे सोचना चाहिए कि ये कठिन है जब आप बैट पर जाएं तो आप सोए नहीं, आप मर जाएं एक तक या इस तरह है नेंद नहीं आ रहा है आप पत्थर पर लेट जाएं आप ऐसे ही मर जाएं दिन के खत्म होने तक आपको इस तरह होना चाहिए पिर अगले दिन सुबह ये इस तरह से उचल पड़ेगा जैसे फिर से जन्म हुआ हो इस तरह नहीं आपको महसूस होना चाहिए कि ये शरीर के लिए कठिन है क्योंकि ये इसकी प्रकृती है आप इससे जितना ज्यादा काम लेते हैं ये उतना ज्यादा मजबूत बनता है उतना ही बहतर बनता है हां जो इसे अगले दिन के लिए बचाने की कोशिश कर रहे है इस्तिमाल नहीं कर रहे है वो जीवन बचा कर नहीं रखा जा सकता है ये समझना जरूरी है हां मरी हुई चीजें बचा कर रखी जा सकती है जीवन बचा कर नहीं रखा जा सकता है इसे सिर्फ पोशन देकर इस्तिमाल किया जा सकता है अगर आप खुद को संभाल कर और बचा कर रखने की कोशिश कर रहे हैं तो ये काम नहीं करेगा उन्होंने मुझे लगातार व्यस्ट कर रखा था ये कहा था? बैंगलोर या दिल्ली में कहीं? बहुत सारे कारेक्राम, लगातार मीटिंग्स मैंने का मैं छुट्टी पर जा रहा हूँ एक गंटे की जब आप जवान हैं तो आपके जीवन में एक गंटे की भी छुट्टी नहीं होनी चाहिए नहीं तो आप बहुत जल्दी बूड़े हो जाएंगे हाँ जो बहुत ज़्यादा छुट्टियां लेते हैं वो बहुत जल्दी बूड़े हो जाते हैं जब आप जवान हैं तो पांच मिनिट भी छुट्टी नहीं लेनी है इसका ये मतलब नहीं है कि आप कुछ कर रहे हैं कुछ कर रहे हैं इसका मतलब ये है कि आप लगातार खुद को सुधार रहे हैं, या तो बाहरी काम से, या अंदरूनी काम से, लेकिन सुधार इस हद तक होना चाहिए, कि आप जहां भी खड़े हों, आप अलग दिखें, ये किसी के साथ होड लगाने के लिए नहीं है, लेकिन इस जीवन को प अच्छा नारियल का पेड़ बनने की हर संभव कोशिश कर रहा है, पूरी तरह से, यही चीज एक पंची के साथ है, टिड़े के साथ है, एक कीड़े के साथ, एक हाथी सब के साथ है, है कि नहीं? सिर्फ इनसान जिजग रहे हैं, क्योंकि उन्होंने अपनी दिमागी पिधी को सही से चलाना नहीं सीखा है, उनके अपने विचार उन्हें उलजा रहे हैं, एक बुनियादी सवाल भी, मुझे पूर्ण विक्सित जीवन बनना चाहिए या नहीं? ऐसा सवाल एक बहस का मुद्दा बन गया है, और लोग सोचते हैं कि यह बुद्धिमानी है, आ पूर्ण विक्सित जीवन बनना ही है, अगर यह पूर्ण विक्सित जीवन बनता है, तो यह क्या करेगा? मुझे फर्क नहीं पड़ता कि यह क्या करेगा, यह जो भी करेगा, बहुत अच्छे से करेगा, यही है जो महत्व पूर्ण है, यह जो भी करेगा, अच्छा करेग बस इसी की ज़रूरत है ऐसा नहीं है कि इस संसार में बस एक तरह का काम मैं तो पून है हर एक काम मैं तो पून है अगर इसे सही से किया जाए तो ये शांदार होगा ये जो भी हो कोई पोछा लगाता है देखे उन्होंने अच्छे से किया है क्या ये शांदार नहीं है? क्या ये किसी काम से कम है? तो इसके लिए सब को एक ही तरीके से देखने के लिए हर समय पूरी गती से काम करने के लिए आप में भक्ती होनी चाहिए आप में भक्ती के आग होनी चाहिए नहीं तो थायरे मैं थायरे के खिलाफ क्यों बूल रहा हूँ ये गाये के लिए भेदभाव वाली बात हो सकती है अगर आप मर भी जाएं तो भी आप जीएं लेकिन जब आप जीवित हैं तब आपको मरा हुआ नहीं होना चाहिए है कि नहीं? अलो? जिन्होंने अपना जीवन सच में पूरी तरह से जिया वो मरने के इतने लंबे समय बाद भी कुछ माईनों में जीवित हैं ऐसा है कि नहीं? तो हम हजारों साल बाद भी आदियोगी को याद करते हैं क्योंकि उन्होंने इतनी गहरी तीवरता से जीवन जिया इस तरह के बहुत सारे साधू संथ जो इतनी तीवरता से जीए कि हजारों साल बाद भी हम उन्हें भुला नहीं सकते वो अब भी हमारे दिलों दिमाग में बसते हैं कुछ दिनों में महात्मा गांदी की डेड़ सौवी जैनती है देखिए ये इनसान अब भी जीवित है सिर्फ इसलिए कि जो भी वो कर रहे थे हम उनके साथ बहुत सारी चीजों पर सहमत असहमत हो सकते हैं लेकिन वो जो भी कर रहे थे पूरी तरह से बिना किसी जिजक के कर रहे थे है कि नहीं? आपके साथ इतना जरूर होना चाहिए कि आपका शरीर, आपका मन, आपकी भावनाएं, आपकी उर्जाएं, आपके जीवन में रुकावट नहीं है ये आपके जीवन में सशक्ती करण का साधन है इतना आपको जरूर करना चाहिए